Hey how's it going man आप देख रहे हैं MGTOW India सॉरी बहुत दिन से गायब हो गया था मैं। I think past two two and half months में पहली दफ़ा मैं तीन दिन का गैप लिया हूँ। बिज़ी हो गया था यूनिवर्सिटी एंड जॉब वर्क्स में। तो अपॉलोजीज़ खैर, हम लोग आज बात करने वाले हैं AIIMS एंड ये लोग सीट रिजर्वेशन 80 परसेंट फीमेल्स के लिए रख रहे हैं। एंड ये बात सिर्फ अपने MGTOW red pill कम्युनिटी में मशहूर है एंड बाकी के मीडिया एंड सोशल मीडिया पे रैंडम लोग और रैंडम पेजेस वगैरह कोई बात नहीं करता इसके बारे में, हमारे न्यूज़ चैनल्स बात नहीं कर रहे हैं इसके बारे में। एंड सरप्राइजिंग न्यूज़ मैं यहाँ पर यूके में हूँ तो मैं ये ये आर्टिकल ढूँढने मुझे तकरीबन 20 मिनट लग गए हैं। मैं यहाँ पर गूगल कर रहा हूँ, मुझे गूगल के तीसरे या चौथे पेज पे ये आर्टिकल मिला है। बहुत सेंसर बहुत हाइड करने आते हैं ये आ, ऐसे टॉपिक्स जहाँ मेल को डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है। ना शायद आप लोग इंडिया में जो है आप लोग को शायद आसानी से मिल जाए ये आर्टिकल्स जो मेल डिस्क्रिमिनेशन आर्टिकल्स जो प्रो मैन आर्टिकल्स है शायद आसानी से मिल जाए क्योंकि इंडिया के रिलेटेड टॉपिक है। लेकिन इंडिया के बाहर बहुत सेंसर किया जा रहा है। एंड फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ऐसे आर्टिकल्स है ही नहीं बहुत कम। I think ये स्टोरी के ऊपर एक दो या तीन आर्टिकल्स है, मुझे बहुत मुश्किल से मिले हैं। शायद आप लोग को भी मुश्किल होगी क्योंकि बहुत गूगल फेमिनिस्ट है यार बहुत बड़ा, पता नहीं क्यों और वो पता नहीं कैसा ये प्रो मैन पेजेस फाइंड करता है और फिर वो हाइड करता है दूसरों से। बहुत ख़तरनाक एल्गोरिदम है ये लोग का। मैं एक वीडियो बनाया था गूगल इज़ ए फेमिनिस्ट, वो वीडियो चेक करें। एंड हाँ तो क्या गिची चल रही है भाई ये AIIMS की? अब फेमिनिज्म क्या है? इक्वालिटी इक्वालिटी बोलते हैं ये लोग, लेकिन आ, <laughs> आ, ऐसे रिजर्वेशन के थ्रू ही औरतें आगे आ रही है। अपनी मेहनत से आओ। एटी परसेंट रिजर्वेशन, फिफ्टी परसेंट भी नहीं यार, एटी परसेंट। फिर फेमिनिज्म का नाम लेके आगे आ रहे हैं भैंचोद, इक्वालिटी का नाम लेकर। रिजर्वेशन ही गलत बात है। रिजर्वेशन क्यों कर रहे हैं आप? इतने क्वालिफाइड हो आप, आप खुद इतने केपेबल हो, आदमियों के टक टक्कर के हो, तो ख़ुद मेहनत करके आओ ना। रिजर्वेशन की क्या ज़रूरत है? अब आप ये बात बोलेंगे तो वो लोग अपने विक्टिम मूड चालू कर देंगे। ये लोग बोलेंगे कि नहीं, आदमियों के पास पैसे ज़्यादा हैं, पैसे दे के आ जाएंगे, सोर्स लगा कर आ जाएंगे। हम मार्क्स अगर लेकर आए, हम अपनी डिग्रीज भी बताएं तो औरतों को नहीं मिलेंगे, पता नहीं और क्या क्या एक्सक्यूज़ेस लाएंगे लोग। लेकिन मेहनत नहीं करेंगे, रिजर्वेशंस रख कर आएंगे ये लोग। बहन चोद।
खैर गाइस, ये आप लोग के ही रिक्वेस्ट पर बनी है, ऐसे ही कमेंट्स में बताएं और ताकि मैं वीडियोस बनाऊं और ऐसे जो डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है आदमियों को, आदमियों के ख़िलाफ़, वैसे आर्टिकल्स और मैं आप लोग के साथ शेयर कर सकूं और अवेयर कर सकें हम लोग आदमियों को। धन्यवाद। सपोर्ट करते रहें, subscribe करें, MGTOW मेंटालिटी अडाप्ट करें एंड अपने भाइयों को, अपने मेल कोलीग्स को, अपने मेल फ्रेंड सर्कल में MGTOW मेंटालिटी लाएं, red pill नॉलेज लाएं, बताएं वो लोग को कि the new men's movement is coming and it can't be stopped. खैर गाइस, फिर मिलते हैं कल। धन्यवाद।